पंजाब के मोहाली जिले के पीर मुछला एलाके में पंचकूला के एक ग्रूप की तरफ से ओल वुमन महिला रामलीला का मंचन किया जाएगा। भारत में इसे अपनी तरह की पहली रामलीला माना जा रहा है। पारमपरिक रामलीला के इस अनूठे एडिशन का मकसद रूड़िवादिता को तोड़ना है। साथ ही उन लोगों को भी चुनोती देना है जो ये मानते हैं कि रामलीला में सिर्फ पुरुशी परफॉर्म कर सकते हैं। मैं पहले प्ले कराता रहा हूं यूद्वेस्ट गर्स को तो गर्ल्स को कराना कोई नई बात नहीं थी मेरे लिए। लेकिन ये था भी टोटल गर्ल्स है और अलग लग फील्ड से हैं। सब सबस्याओं को ओवर कम करके इन बच्चों ने ऐसा कर दिखाया है कि आप देखना कि हाँ इस इलाका में पूरा चण्डिगड लाका में 50 रामिला हो रही हैं। लेकिन 50 रामिला में से मुझे विश्वास है कि ये रामिला नंबर वन होगी। इस रामिला का मकसद युवा पीड़ी और सांस्कृतिक परंपराओं के वीच की खाई को पाटना भी है। इस प्रोडक्शन में शामिल महिला कराकारों का मानना है कि आज की युवा टेक्नलोजी और मीडिया से बहुत जुड़े हुए हैं और सांस्कृतिक विरासत के महत्व को दर्शाना चाहते हैं। और थोड़ से डिजिटल राम लीला है ये कि बच्चे से कनेक्ट कर पाएंगे कि पीछे आपके पूरे स्थीन्स चल रहे हैं। महिलाओं ने बताया कि राम लीला में परफॉर्म करना वास्तव में मुश्किल है क्योंकि उन्हें समवाद याद रखने पड़ते हैं। उनके मुताबिक राम लीला में परफॉर्म करने के लिए दस दिनों तक रहर सल करनी परती है हाला कि ये उनके अन्भव को बढ़ा रहा है। ऐसी कई खबरों के अपडेट पाने के लिए नवभारत को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेर करें।